नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका vrhfacts में। चलिए चलते हैं आज की न्यूज़ पर। ये खबर ईरान से आ रही है। ईरान में hijab के अगेंस्ट Protest काफ़ी बड़े लेवल तक पहुंच गया है। चलिए चलते हैं पूरी खबर पर। ईरान में Mahsa Amini की मौत के बाद hijab विरोध में शुरू हुए प्रदर्शन चौथे सप्ताह में प्रवेश कर चुका है, लेकिन ये उसी गति से आगे बढ़ रहा है जिस गति से ये शुरुआत हुई थी। इस प्रदर्शन में दुनिया के अन्य देशों का भी समर्थन मिल रहा है। सरकार ने लाठी से लेकर गोलियां तक चलाई, लेकिन महिला प्रदर्शन ने एक कदम भी पीछे नहीं हटाया। उन पर जितना सख्ती बरती जा रही है, ये प्रदर्शन उतना ही बड़ा होता चला जा रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये ईरान की एक स्पेशल फोर्स बनाई गई थी उन लोगों के लिए जो लोग उल्लंघन करते थे इस्लामिक रिलीजन्स का, जैसे कि इस्लामिक ड्रेस कोड हो गया, लेडीज के hijab नहीं पहनती हैं। इस पुलिस ने 22 साल की Mahsa Amini को अरेस्ट किया था hijab ना पहनने के लिए और उसकी लॉकअप में मौत हो गई। यहीं से ये Protest की शुरुआत हुई। दोस्तों मानव अधिकारी समूह ने दावा किया है कि विरोध प्रदर्शन में अब तक 185 लोगों की मौत हो चुकी है और 900 से अधिक लोगों को हिंसा झड़प में घायल हुए हैं। इसके साथ ही 2000 से अधिक लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। हालांकि ईरानी सरकार ने इसकी तरफ से कोई आंकड़ा जारी नहीं किया। बता दें कि ईरान में 2009 के बाद हरित आंदोलन के बाद इस प्रदर्शन के जरिए ईरान के धर्मतंत्र के खिलाफ सबसे बड़ी चुनौती पेश की गई है। दोस्तों ईरान की महिलाओं की युवा पीढ़ी को आज़ादी चाहिए, वह खुलकर जीना चाहती हैं। यही वजह है कि ईरान के इस्लामिक गणराज्य में सामाजिक, राजनीतिक या सांस्कृतिक अपना भविष्य नहीं देखती। ये महिलाएं अपने माता पिता और दादा दादी के विपरीत खुलकर जीना चाहती हैं। विरोध प्रदर्शन के सामने आए हुए कुछ video सुरक्षा बलों द्वारा महिला प्रदर्शनों को पीटते हुए और धक्का देते हुए दिखाया जा सकता है। इनमें महिलाओं के भी शामिल हैं जिन्होंने अपना hijab उतारा हुआ था। ईरान में hijab पहनना अनिवार्य है। अधिकारियों के इंटरनेट पर रोक लगाने के बावजूद राजधानी तेहरान और अन्य जगहों के video ऑनलाइन प्रसारित हो रहे हैं। सोमवार को एक video में विश्वविद्यालय और हाई स्कूल की छात्राओं ने प्रदर्शन किया तथा नारेबाजी करते हुए दिखाया गया। कुछ महिलाएं व लड़कियां बिना सर ढके सड़क पर मार्च निकालती नजर आईं। ईरान के पूर्व राष्ट्रपति अकबर हाशमी की बेटी को पिछले महीने गिरफ्तार कर लिया गया था। राजधानी तेहरान में निवासियों को प्रदर्शन में भाग लेने के लिए उकसाने और आरोप लगाया गया था। ईरान में hijab के खिलाफ विरोध चरम पर है। ईरान में महिला को विभिन्न क्षेत्रों की हस्तियां भी समर्थन में आ गई हैं। इसी बीच ईरान की अभिनेत्री एलन नाज समर्थन में खुलकर सामने आ गई। hijab के विरोध में उन्होंने अपने एक video इंस्टाग्राम में शेयर किया जिसमें वह अपने कपड़े परत दर परत उतारती नजर आई। उन्होंने उनका कहना था कि महिलाओं को ये तय करने का अधिकार होना चाहिए कि वह आखिर क्या पहनना चाहती हैं। दोस्तों आपका इस प्रदर्शन के बारे में क्या कहना है इस video में कमेंट करना, और जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज उसे सब्सक्राइब कर देना ताकि हम आपके लिए डेली एक ऐसी न्यूज़ लाते रहें। जय हिंद।